हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का Civics का चैप्टर नंबर नाइन। ये हमारा लास्ट चैप्टर है इसका, chapter number number nine, struggles for equality. Struggles for equality का क्या मतलब है? स्ट्रगल्स फॉर इक्वालिटी की समानता के लिए संघर्ष करना। इन दिस बुक, इस चैप्टर में you have read about people like Kanta, Ansari, Melanie and Sapna. These Sapna, इस बुक के अंदर जो अभी तक हमने कांता, अंसारी, मेलानी और सपना जैसे लोगों के बारे में पढ़ा है, और the thread that connects all of these life is that they have been treated unequal. और कैसे इनकी लाइफ जो है एक, एक दूसरे से कनेक्ट है कि इन सबके साथ क्या हुआ है, असमानता का व्यवहार किया गया है। What do people do when they face such inequality? जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार किया जाता तो वो क्या चीज़ जो है वो वो फेस करते हैं, उनको क्या चीज़ जो है उनके उनको संघर्ष करना पड़ता है। History is the full of example of person who have come together to the fight against inequality. History इस बात को बताती है कि ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जिनके लिए लोगों को न्याय के लिए संघर्ष जो है वो लड़ाई जो है वो करनी पड़ी है। And for issues of justice, न्याय के लिए उनको क्या करना पड़ा, आवाज़ उठानी पड़ी है उनको, इस उन्होंने एंड इशू फॉर जस्टिस, और इसके लिए न्याय के लिए संघर्ष करने के लिए एक साथ आए, मतलब एक साथ खड़े हो गए हैं। Do you recall the story of Rosa Park in the chapter one? हाँ, आपने चैप्टर वन के अंदर जो है रोज़ा पार्क की कहानी आपको याद है। And remember the photo essay on the women's movement in the chapter five, जो चैप्टर फाइव में हमने स्त्री आंदोलन पर पढ़ा है। In this chapter you will learn about some of the ways in which people have struggle against the inequality. In chapters में आप कुछ ऐसी कोशिशों के बारे में पढ़ेंगे जिनके द्वारा लोगों ने असमानता के विरुद्ध अपनी लड़ाई जो है वो लड़ी है। आगे हम देखेंगे, as you have already read in this book, जैसे कि आप इस बुक में पहले पढ़ चुके हैं, the Indian constitution recognise all Indians are equal before the law and the state that no person can be discriminated against because of their religion. जैसे कि हम इस बुक में पढ़ चुके हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि जो इंडिया का संविधान है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो हर इंसान जो है बराबर है, कानून के हिसाब से सब कोई बराबर है। आ, कोई और जो नो पर्सन कैन बी, किसी के अंदर भी भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए उसके धर्म या फिर उसके लिंग या उसकी कास्ट को लेकर, वेदर they are rich और पुअर, चाहे वो अमीर हो चाहे वो चाहे वो गरीब हो। All adults in India have the equal right to vote during the election and this power over the ballot box has been used by people to elect, replace their representative. अब ये क्या है, इसमें ये भी बताया गया है कि हर हर इंसान जो एडल्ट है, जो अठारह साल से ऊपर है, उसको वोट देने का भी अधिकार है और उसके पास ये भी अधिकार है कि वो आ, आ, जो इलेक्ट और रिप्लेस अपने रिप्रेजेंटेटिव को चाहे जो उनका प्रतिनिधि है उसको चुन सके या फिर उसको बदल सके। कहने का मतलब है कि सबको समानता का अधिकार है, यहाँ पे ये बताया गया है।
But this feeling of equality that the ballot box provide because the vote of one person is as good as that another. जो मताधिकार से हमारे भीतर समानता का भाव जो है वो विकसित होता है, क्योंकि हमारे भी वोट की कीमत हमारे लिए भी, क्योंकि हमारी भी वोट की कीमत उतनी ही है जितनी किसी भी और व्यक्ति के वोट की है। Does not extend of the most people lives. As you have read the increase pre privatizations of health service and the neglect of government hospital have made it difficult for most poor people like Kanta, Hakim Sheikh and the Aman to get good quality health care. These people do not have the resources or to afford expensive private health services. अब यहाँ पे हम इस पूरे को देखते हैं, इसमें ये लिखा हुआ कि जो हमारे मत, जो हम वोट देते हैं उससे क्या होता है, एक समानता का भाव जो है विकसित होता है कि छोटे, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो चाहे वो मिडिल क्लास हो, सबको वोट देने का बराबर का अधिकार है। इससे क्या लगता है कि हम सब समान हैं, क्योंकि हमारे भी वोट की कीमत उतनी ही है जितनी किसी और व्यक्ति के वोट की होती है। लेकिन ये भाव है कि अधिकतर लोगों के जीवन को वो नहीं छू पाता है। आपने, हमने जो है इसमें पहले के अध्याय में पढ़ा है कि कैसे स्वास्थ्य सेवाओं में निजीकरण बढ़ रहा है और सरकारी अस्पतालों में लापरवाही के रवैये ने कांता, हाकिम शेख और अमन जैसे बहुत गरीब लोगों के लिए अच्छी स्वास्थ्य सेवाओं को कठिन बना दिया है। ये वो लोग हैं जो महंगी निजी स्वास्थ्य सेवाओं को बोझ नहीं उठा सकते, अच्छी जो हेल्थ सर्विसेज हैं, प्राइवेट सर्विसेज होती हैं, उनको वो नहीं अफोर्ड कर सकते। सिमिलरली, इसी तरह से the man who sells juice does not have the resource the compete with all the major companies who sells branded drinks through expensive advertising. इसी तरीके से जो कोई इंसान अगर कोई जूस सेल कर रहा है, उसको बेचता है, तो does not have the resource, उसके बाद कोई, उसके पास कोई ऐसा साधन नहीं है कि वो, वो कॉम्पिटिट, मतलब वो बराबरी पे आ सके किसके, ऑल द मेजर कंपनीज, जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जो ड्रिंक्स को सेल करती हैं, ब्रांडेड कंपनीज हैं, उसके बराबर नहीं आ सकता एक जूस बेचने वाला, ठीक है, ना ही वो क्या कर सकता है, एक्सपेंसिव एडवर्टाइजिंग चलवा सकता है अपने जूस के लिए। Sapna does not have the sufficient resource to grow cotton and so has to take a loan from trader to grow her crop. अब सपना के पास क्या, डज नॉट हैव इतना, उसके पास रिसोर्सेज नहीं थे, इतने सफिशिएंट रिसोर्सेज नहीं थे कि वो अपने कॉटन को और भी ज़्यादा जो है उसको ग्रो कर सके, and so has to taken, उसको ले, उसको लिए उसको क्या लेना पड़ता है, लोन लेना पड़ता है ट्रेडर से, ताकि वो जो अपनी ग्रो, अपनी क्रॉप को उगा सके।
This force her to sell her cotton at the lower price. इस फोर्स की वजह से उसको अपनी जो कॉटन है कम प्राइस पे सेल करनी पड़ती है। Melanie like the million of domestic workers, Melanie के जैसे और बहुत सारे, अ, डोमेस्टिक वर्कर्स हैं अक्रॉस द कंट्री, पूरी कंट्री के अंदर, his force the endure in insult and hardship of working, जो कि काफ़ी अपमानित होते हैं और होने पर वो विवश हो जाते हैं as the domestic help because she has no resource, क्योंकि उनके पास कोई ऐसा रिसोर्स नहीं है to set up something on her. ठीक है, poverty and the lack of resources continue to be a key reason why so many people lives in India are highly unequal. गरीबी और जो कि, अ, रिसोर्सेज की कमी की वजह से आज भी भारतीय समाज में क्या है, inequality have so many people's life in India are highly unequal. आज भी जो है लोग अनइक्वलिटी में जो है वो जी रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है, गरीबी भी है और रिसोर्सेज की कमी भी है। Resources continue to be a reason, यही वजह है। ऑन द अदर हैंड, अगर हम दूसरी ओर देखें तो Ansari, Ansari were discriminated against not because they did not have the resource. Ansari सिर्फ इस वजह से जो है वो डिस्क्रिमिनेटेड मतलब नहीं हुई, अ, अंसारी और किस वजह से हुई थी, इनफैक्ट उसके साथ क्या होता, despite having the money to pay the required rent they have not able to find the apartment for over a month. People were, uh, re, re, uh, people were re-, reluctant to lease them an apartment because their religion. अब जो अंसारी की जो अंसारी फैमिली है उनको किस लिए डिस्क्रिमिनेशन जो है उनको फेस करना पड़ा, उनके साथ क्यों हुआ, असमानता क्यों हुई, क्योंकि उनके पास did not have the resource, साधनों की वजह से नहीं, उनको तो इसलिए उनके साथ ऐसा हुआ, उनके पास पैसे भी थे लेकिन फिर भी जो है उनको एक अपार्टमेंट, एक घर जो है वो रेंट पे नहीं दिया गया। क्यों नहीं दिया गया? उनके धर्म की वजह से। सिमिलरली इसी तरीके से main reason that the teacher force, इसी, इसी री-, इसमें ऐसे ही एक और रीज़न है जिसके अंदर जो ओम प्रकाश है, जो वाल्मीकि थे, उनको क्या कहा गया था, पूरा स्कूल साफ करने के लिए कहा गया था। क्यों? क्योंकि वो दलित हैं, वाल्मीकि हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सिर्फ पैसों की वजह से ही जो असमानता नहीं है, धर्म की वजह से भी है और कास्ट की वजह से भी है। You have also read that work women, आपने जो एक वुमेन के बारे में पढ़ा था इसके अंदर, is often considered to less value than that done by the man. All of these person are discriminated against Primarily because of their social and culture background as well as because they are women. अब इसके साथ साथ जो है ना, कई बार महिलाओं को भी जो है असमानता पुरुषों के साथ काम करने को के हिसाब से उनको तुच्छ समझा जाता है कि आदमी लोग ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं और महिलाएं नहीं कर सकती। तो ये भी एक तरह से क्या हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। यहाँ पे भी क्या है, एक तरह से भेदभाव हो रहा है जो है वो किया जा रहा है। Discrimination on the basis of the person religion, caste, sex. अब डिस्क्रिमिनेशन धर्म की वजह से भी होता है, कास्ट, सेक्स मतलब या तो आदमी है या फिर औरत, इस वजह से भी हो जाता है। Another significant factor for why people are treated unequal in India, जिनके आधार पर आज भी भारत में लोगों से असमानता का व्यवहार किया जाता है। किसकी वजह से? धर्म, जाति और लिंग की वजह से। Often, often poverty and the lack of the dignity and respect for the certain communities and the groups come together in the such powerful ways that is difficult to identify where one accepts the inequalities and the other begins. As you have read, Dalit, Adivasi and the Muslim girls drop out of the school in large number. This is a combined outcome of poverty, social discrimination and the lack of good quality school facilities for these communities. अब इसमें क्या है कि पॉवर्टी, पॉवर्टी कहते हैं गरीबी, and lack of dignity, dignity क्या होता है, जो डिग्निटी हमारी जो एंड रिस्पेक्ट, जो हमारी मानवीय गरिमा होती है। Certain communities and groups come together in the such powerful way that is difficult to identify. अब ऐसे कुछ विशेष समुदायों के प्रति अपमान जैसे कारक अक्सर ऐसे मिले-जुले ढंग के सामने आते हैं कि ये जो है आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाता है, ये तय करना कठिन हो जाता है कि कहाँ एक तरह की जो असमानता ख़त्म होती है और कहाँ दूसरी तरह की असमानता शुरू हो जाती है। हमने जो है इसमें पढ़ा है कि दलित और आदिवासी और मुस्लिम लड़कियों में पढ़ाई उनके बीच में ही छुड़वा दी जाती है। ये स्थिति जो है गरीबी की वजह से भी हो सकती है, सामाजिक असमानता की वजह से भी हो सकती है और इन समुदायों के लिए एक अच्छे स्कूल की सुविधाओं की कमी की वजह वजह से भी ये जो है जैसे कई मिले जुले कारणों से ऐसी जो स्थितियां हैं वो पैदा होती हैं कि अच्छी जो है स्टडी नहीं है, अच्छी फैसिलिटी नहीं दी जा रही, तो बहुत सारे बच्चों के जो हैं, खासकर गर्ल्स के जो हैं वो स्कूल्स बीच में ही छुड़वा दी जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे रीजंस बता रखे हैं असमानता के अलावा कि और क्या-क्या वजह जो है यहाँ पर होती है। अब है समानता के लिए संघर्ष, ठीक है, जो हमारे चैप्टर का नेम है struggles for equality. Throughout the world, in every community, villages, city and town, you will find that there are some people who were known and respected because of their fight for equality. अक्सर जो है अब हम इस दुनिया भर में जो तमाम जितने भी कम्युनिटीज़ हैं, समुदाय हैं, गांव और शहरों में आप देखते होंगे कि कुछ लोग समानता के लिए किए गए संघर्ष के कारण सम्मान से पहचाने जाते हैं। These people may have stood up against an act, an act of discrimination that they faced for which with which they witnessed, or they may be well respected because they treat all person with dignity and are therefore trusted and called upon and resolve issues in the community. ठीक है, ये वे लोग हैं जो अपने साथ, उनके साथ भी ऐसा ही कभी ना कभी हुआ, जो अपने साथ अपने सम्मान किए जा रहे किसी भेदभाव के विरुद्ध उठ खड़े हुए थे। हम इनका सम्मान इसलिए भी करते हैं कि इन्होंने हर इंसान के लिए, हर व्यक्ति को उसकी जो मानवीय गरिमा के साथ स्वीकार किया और हमेशा इसे धर्म और समुदाय से ऊपर माना। इन्हें लोग बहुत ही, इन्हें लोग बहुत विश्वास के साथ अपनी समस्याओं के समाधान के लिए बुलाते हैं। जिन लोगों ने इक्वालिटी के खिलाफ जो है आवाज़ उठाई, समानता के लिए संघर्ष किया, उनको जो है लोग बहुत, जो है उनके ऊपर बहुत विश्वास करने लग गए, उनकी बहुत रिस्पेक्ट करने लग जाते हैं फिर, क्योंकि कभी ना कभी उन्होंने भी इन सब चीज़ों का सामना किया और इसके लिए आवाज़ उठाई। Often some of these persons became very widely recognized because they have support or represent large number of the people who have united of address a particular issue of inequality. अक्सर जो है देखते हैं हम समानता के किसी भी विशेष मुद्दे को लेकर संघर्ष करने वाले जो व्यक्ति होते हैं वो समाज में एक महत्वपूर्ण पहचान जो उनकी बन जाती है, क्योंकि क्या होता है कि वो उसके खिलाफ क्या करते हैं, लड़ाई लड़ते हैं और बड़ी संख्या के लोग उनके साथ हो जाते हैं। ठीक है, in India there are several struggles in which people have come together to fight for issue that they believe for important. अब भारत के अंदर ऐसे बहुत सारे संघर्ष याद किए जा सकते हैं जहां पर लोग ऐसे मुद्दों के लिए लड़ने को आगे आए जो उन्हें महत्वपूर्ण लगते थे, इम्पॉर्टेंट लगते थे। चैप्टर फाइव में हमने पढ़ा था, you read about the method used by the women movement to raise issues of inequality. जैसे चैप्टर फाइव में पढ़ा था ना, वुमेंस ने जो आंदोलन किया था इक्वालिटी के लिए कि हमें समानता का अधिकार मिलना चाहिए, उसके साथ साथ तवा, तवा मत्स्य संघ in the Madhya Pradesh in other example, वो भी एक दूसरा एग्जाम्पल है हमारे सामने of people coming together to fight for an issue. लोग जो हैं क्या होते हैं, सामने आते हैं अधिकार के साथ खड़े हुए। There, there are many such struggle, इस तरह से बहुत सारे जो है हम उदाहरण देखते हैं। Those among बीड़ी वर्कर्स, जो कि इन सब चीज़ों में जिन्होंने बीड़ी मजदूरों के लिए और मछुआरों के लिए और जो खेती वगैरह करते थे झुग्गी वासियों के लिए, लेबर क्लास या स्लम जो थे, and each work in struggling for justice and in its own way, इन सब के लिए लड़ाई लड़ी। और ऐसे बहुत सारे कोशिशें हमारे सामने हैं जहां लोगों ने मिलजुल कर संसाधनों पर नियंत्रण करने के लिए एक क्या करा था, एक कंट्रोल करने के लिए एक संगठन खड़े उन्होंने किया। ठीक है, तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं तवा मत्स्य संघ के बारे में। अब तवा मत्स्य संघ में है कि जब जो डैम्स वगैरह जब बनाए जाते हैं और for forest area declares sanctuaries for animal thousand of people are displaced. जब जंगलों के बड़े बड़े क्षेत्रों में जो जानवर वगैरह है या डैम बनाए जाते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है कि लोगों को ना डिस्प्लेस्ड कर दिया जाता है। जहाँ पे वो रहते हैं उनको वहाँ से हटा के दूसरी जगह पे जो है वो भेज दिया जाता है या फिर उनको दूसरी जगह पे जाने के लिए कहा जाता है। इससे क्या होता है कि जो पूरे के पूरे गांव जो है ना अपनी जड़ों को छोड़कर कहीं और नई जगह पर नई ज़िंदगी शुरू करने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। और इन इस जो है ये जो डिस्प्लेस्ड है जिसको बोला जाता है एक जगह से दूसरी जगह पर जाना, तो जब उनको एक जगह से दूसरी जगह में जाने के लिए बहुत सारे लोग जो हैं वो गरीब होते हैं। शहरी जगहों में भी वो बस्तियां जहाँ गरीब रहते हैं उन्हें हटा दिया जाता है। इनसे क्या होता है कि कुछ शहर के बाहरी इलाकों में उनको दोबारा बसाया जाता है और इस तरह से सारे जितने भी आ, उनको सिर्फ ना हटाया जाता है, यहाँ तक कि उनके जो जो काम भी वो कर रहे होते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। बल्कि शहर के में जो स्कूलों से दूर हो जाने की वजह से जो बस्तियों में जो बच्चे पढ़ रहे होते हैं वो क्या होता है उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा असर आ जाता है, उन पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। लोगों और समुदाय का जो ये डिसप्लेस्ड है, एक जगह से दूसरी जगह जाना है, हमारे देश के लिए एक बड़ी समस्या का रूप ले चुका हुआ है। ऐसे में कई बार जो है लोग संगठित होकर इसके खिलाफ जो है वो सामने आते हैं, लड़ाई लड़ते हैं। देश में ऐसे बहुत सारे संगठन हैं जो इसके इस इसके खिलाफ जो हैं वो क्या कर रहे हैं, इसके विरुद्ध जो है वो लड़ाई लड़ रहे हैं। और इस चैप्टर में जो हम तवा मत्स्य जो है उनके बारे में जो हम यहाँ पर जो है अभी हम पढ़ेंगे के बारे में उनके बारे में पढ़ेंगे जो मछुआरों की सरकारी समितियों का एक संघ है। तवा मत्स्य क्या है? एक संघ है। किसका? मछुआरों की सरकारी समितियों का एक संघ है और सतपुड़ा के जंगलों से जो कि डिस्प्लेस्ड लोगों के लिए अधिकार के लिए वो लड़ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो छिंदवाड़ा है, छिंदवाड़ा छिंदवाड़ा ज़िले में एक महादेव पहाड़ियों से निकलने वाली एक तवा नदी जो होशंगाबाद होशंगाबाद में नर्मदा से मिलने के लिए बैतूल होती हुई जाती है। तवा पर एक बांध बना, बांध जो है वहाँ पे निर्माण किया गया था 1978 में, नहीं 1958 में जो है इसका निर्माण किया गया था और 1978 में ये पूरा हो गया था, ठीक है। It's merged large area forest and agriculture land. इसमें क्या हुआ था कि बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो जंगल का, वो कृषि भूमि का और उसके बड़े हिस्से के साथ बहुत सारी कृषि भूमि और बांध में डूब गई, जिससे क्या हुआ, जंगल के निवासी अपना सब कुछ खो बैठे और उनमें क्या हुआ, उनको एक जगह से फिर दूसरी जगह पे जाना पड़ा। बांध के आसपास रहकर थोड़ी बहुत खेती के अलावा मछली पकड़ने का जो काम कर उन्होंने किया, ये सब करके वे बहुत ही थोड़ा सा कमा पाते थे, ठीक है।
और 1994 में जो है government had the right for fishing in Tawa reservoir to private constructor. अब 1994 में सरकार ने तवा बाँध के क्षेत्र में मछली पकड़ने का जो काम निजी ठेकेदारों को सौंप दिया। These contractors drove the local people away and got cheap labour from outside. और इन ठेकेदारों ने जो स्थानीय लोगों को काम काम से अलग कर दिया और बाहरी क्षेत्र में सस्ते लेबर वगैरह जो है उन्होंने ले आए। जो ठेकेदार थे, जो कॉन्ट्रैक्टर ने मतलब उन्होंने गुंडे बुलवाकर गाँव वालों को धमकी देने शुरू कर दी, क्योंकि लोग वहाँ से हटने को तैयार नहीं थे। गाँव वालों ने एकजुट होकर तय किया कि अपने अधिकार की रक्षा के लिए लड़ने और संगठन बनाकर सामने खड़े होने का वक्त आ गया है। इस तरह से तवा मत्स्य संघ नाम का एक संगठन जो है वो बना था। ठीक है, अब जो तवा मत्स्य संघ है, जो इसके अंदर टी एम एस जिसको यहाँ पे बोला गया है तवा मत्स्य संघ, ऑर्गेनाइज्ड रैलीज। अब वो क्या करते थे, रैलीज वगैरह जो है वो निकालते थे, चक्का जाम करते थे and demanding their right continue fishing, और वो अपने अधिकार के लिए लड़ते थे कि उनको जो है मछली पकड़ने के काम को जारी रखने की अनुमति दी जाए। इस टाइप से जब आप ये देख रहे हो पिक्चर में, इस टाइप से वो करते थे। In response to their protest the government created a committee to assess the issue. अब जब वो इस सब चीज़ों की मांग कर रहे थे तो इसके लिए क्या हुआ कि एक, एक सरकार ने क्या करा, एक कमेटी बनाई उनके लिए। अब इस इशू के लिए the committee recommended that fishing right be granted to villagers for their livelihood. In 1996, Madhya Pradesh government decided to give the people dispute the Tawa Dham the fishing right of the reservoir. अब उनको जो क्या है, उनको इस चीज़ का जो है अधिकार मिला। अब उन्होंने क्या करा कि 1996 में मध्य प्रदेश सरकार ने तय किया कि तवा बाँध के जो मछली पकड़ने वाले हैं उनको ये अधिकार जो है वो दिया जाएगा। दो महीने के बाद सरकार ने तवा मत्स्य संघ को बाँध में मछली पकड़ने के लिए पाँच यानी कि पाँच साल का एक, एक लीज जो है उनको स्वीकार कर दिया कि और इस तरह से दो जनवरी टू सेकेंड जनवरी 1997 को तवा क्षेत्र में थर्टी थ्री तैंतीस गाँव के अंदर जो है लोगों के लिए एक नया साल सही अर्थों में आरंभ हुआ, जब उनको उनका काम जो है फिर से वापस मिल गया। ठीक है, with the T M S taking from the fish worker able to increase their earning. अब उनको क्या हो गया इसमें, जो तवा मत्स्य जो टी एम एस है के साथ जुड़कर मछुआरों ने लगातार अपनी जो है इनकम को जो है इजाफा जो है दर्ज किया। ये इसलिए संभव हुआ कि उन्होंने एक सहकारी जो है कमेटी बनाई थी जो पकड़ी गई मछलियों की जितनी भी वो मछलियाँ पकड़ते थे उनका एक उचित कीमत जो है सीधे उन्हें देती थी। ये सरकारी समिति इसके बाद की प्रक्रिया में भी शामिल होती थी। सारा जो माल है बाज़ार तक पहुंचाना, वहाँ भी उचित जितना भी रेट है उनको करना, अच्छी कीमत पर करना, ये सारा काम कमेटी का होता था। ये मछुआरे अब पहले की तुलना में तीन गुना ज़्यादा कमाने लगे थे। तवा मत्स्य संघ ने जाल खरीदने और और रख रखाव की ज़रूरत के लिए मछुआरों को जो लोन देने की व्यवस्था भी करी। मछुआरों के लिए अच्छी आमदनी प्राप्त करने के साथ साथ तवा मत्स्य संघ ने ने जो है इस बात की भी व्यवस्था की कि जितने भी ये मछुआरे हैं ठीक ढंग से जितना भी ये काम करते हैं पलने वाले बढ़ने की जो है उनको स्थिति मिले। ठीक है। Uh, the TMS has shown that when people organization get their rights to livelihood, they can good manager. अब जो टीएमएस ने सभी के सामने ये बात सिद्ध कर दी कि लोगों को जब आजीविका का अधिकार मिलता है तो वो अच्छे प्रबंध के गुणों का भी परिचय देते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे the Indian constitution has as a living document, कि भारत का संविधान एक जीता हुआ दस्तावेज। The foundation of all movements for justice and the inspiration for all the poetry and the song on equality is the recognition that peoples are equal. अब जो फाउंडेशन होती है, जो नींव है न्याय के लिए किसी भी आंदोलन को, समानता के लिए, उसकी जो चाहे आप कविता ले लो चाहे उसकी पोइट्री ले लो, उसको एक क्या है, एक इंस्पिरेशन, उसके पीछे एक इंस्पिरेशन होती है समानता। यानी कि यहाँ पर न्याय के लिए किसी आंदोलन और समानता के लिए गीत और कविता की जो तमाम प्रेरणाओं के पीछे जो एक भाव होता है वह मनुष्य की समता का ही होता है। As you know the Indian constitutions recognise the equality of all person. जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सबको जो क्या है वो समान समझा जाता है। इंडिया का जो संविधान है उसमें movements and the struggles for equality in Indian constitutional refer to the Indian constitution to make their point about equality and justice for all, कि मतलब उसके हिसाब से सबके लिए क्या है, समानता है और सबके लिए न्याय है। The fish worker in Tawa Matsya Sangh hope that all provision of to the constitution will become a reality through their participation in this movement. अब जो तवा मत्स्य है उनकी ये आशा है कि जितने भी आ, तवा मत्स्य की जो हैं, जितने भी उन्होंने बोला, उनका भी तवा मत्स्य वालों का भी मानना है कि उनका भी जो आशा का आधार उनका संविधान है, मतलब कि उन्होंने संविधान constitution will be become reality through their participation in this movement. उन्होंने आंदोलन वगैरह किए तो उनका क्या हुआ, उनको अधिकार ये जो है मिला, जो उन्होंने मांगा उनका वो पूरा हुआ।
By constantly referring to the constitution, they use the living documents, uh, some, something that has real meanings in our life in democracy. There are always communities that the individual trying to expand the idea of democracy and push for the greater recognition equality on existing, existing as well as new issue. अब जो तवा मातस्य वाले हैं उन्होंने क्या अपनी बातचीत में लगातार उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र करने से वो उसे एक ऐसे जीते हुए डॉक्यूमेंट की तरह यूज़ कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन को, जो हमारे जीवन में सच में जो एक अर्थ रखता हो। अब डेमोक्रेसी में भी कई लोग ऐसे हैं जो समुदाय लगातार इस, इसकी तरफ जो कोशिश करते रहते हैं कि डेमोक्रेसी का जो दायरा है वो बढ़ता जाए और ज़्यादा से ज़्यादा मामलों में समानता लाने की ज़रूरत को स्वीकार किया जाए। आगे देखते हैं हम इसके अंदर अब issues of equality are central of the democracy. अब जो इक्वालिटी का जो इशू है वो किसका सेंट्रल है? डेमोक्रेसी का सेंट्रल है। इन दिस बुक, इस बुक के अंदर we have try to highlight issue that pose a challenge of this idea of equality in democracy. इन इस बुक के अंदर किस चीज़ को हाईलाइट किया गया है, किस चीज़ को दिखाने की कोशिश की गई है, जितने भी चैलेंजेस वगैरह हैं जो हमने जो इसमें चुनौतियाँ वगैरह जो पैदा करते हैं उनके बारे में हमने पढ़ा है। कौन किसके बारे में? आइडिया ऑफ इक्वालिटी, समानता इन अ लोकतंत्र के अंदर, डेमोक्रेसी में। These as you have read, these you have read include the privatizations of health services in the country, the increasing control that business houses exert on the media, the low value given to women at their work, and the low earning made by small farmers who grow cotton. These issues substantially affect poor and marginalized communities and the therefore concern economic and social equality in the country. अब देखो इस बुक के अंदर हमने काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में जो हमने इसमें पढ़ा है, किसके बारे में हमने पढ़ा है, जो हेल्थ सर्विसेज हैं उनके बारे में हमने पढ़ा है, मीडिया के बारे में हमने इसमें पढ़ा, वुमेंस को जो कम लो वैल्यू जो दी जाती है उसके बारे में पढ़ा कि उनको काम में कम पैसे दिए जाते हैं, जो अर्निंग करती है उनको कम दिया जाता है, और जो स्मॉल फार्मर्स हैं उनको जैसे कॉटन हमने पढ़ा था ना सपना का, कॉटन ग्रो करने के लिए भी उनको कम, जो वो ग्रो करती है उसको बेचती है जाके तो उसको कम पैसे मिलते हैं। तो काफ़ी सारे इश्यूज जो है हमने इसमें पढ़े हैं जो कि इसमें गरीबी, अब ये जो सारे मुद्दे हैं ये सीधा गरीबी से, गरीबी के ऊपर जो है इनका असर पड़ता है और समाज में जितने भी समुदाय से जुड़े हुए हैं ये देश की सामाजिक और आर्थिक समानता से जुड़े जो हैं ये मुद्दे हैं। ठीक है, अब लास्ट इसमें हमें पढ़ते हैं, this is the core of the struggle of for equality in a democracy. लोकतंत्र की जो समानता और उसके लिए संघर्ष एक महत्वपूर्ण जो है इसमें तत्व है। The dignity and the self respect of each person and their community can only be realised if they have if they have adequate the resources to support and nurture their families and if they are not discrimination against.
The dignity and self respect of each person. अब देखो, अब किसी भी व्यक्ति का जो समुदाय और स्वभाव, जो उनका स्वाभिमान और गरिमा तभी बनी रह सकती है जब उसके पास अपने परिवार की सभी ज़रूरतें पूरी करने के लिए तो क्या है, resources to supports and nurture their families, उनके पास सभी ज़रूरतें पूरी करने के लिए पर्याप्त संसार जो है उनके पास रिसोर्सेज होने चाहिए और उनके साथ कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। ठीक है, तभी जो है वो क्या है, एक व्यक्ति जो अपना समुदाय और स्वभावी जो उनका सेल्फ रिस्पेक्टेड जो जीवन है जो एक पर्सन का, वो तभी जो है वो जी सकता है जब उसके पास सभी रिसोर्सेज होंगे और उसको समाज में कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। इसके क्वेश्चन आंसर जो है हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आप जाके चैनल की प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं क्वेश्चन आंसर। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ आप इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.